मैं आपको short channel monetize करना कुछ ही minute में चिखा दूँगा बट उससे पहले कुछ important बाते हैं जो आप सभी को पता होनी चाहिए अगर आप अपने YouTube channel पर किसी का content cut करके direct upload करते हो मतलब अपनी तरफ से कुछ भी efforts नहीं डालते, कुछ भी editing नहीं करते खुद से लाइक उसमें कुछ add नहीं करते हो, कोई comedy show हुआ, वहाँ से parts cut करे direct अपने channel पर upload कर दिये, तो अगर आप उसको apply करोगे monetization के लिए नहीं होगा, reused content लिखा हुआ जाएगा, तो आपकी महनत बरबात जाएगी आखिर किस तरह के channels monetize होंगे, अगर आप voice over करते हो, किसी और के videos को use करते हो and आपने खुद से भी उसमें कुछ add किया हुए, like templates add किया हुए, reaction वाले videos add किया हुए मतलब proper तरीके से edit किया हुए, तभी आपका short channel monetize होगा and अगर आपने किसी third party website के through views लिया हुए है, 10 million views आपने किसी third party website से गले जो free में मिलते हैं तो भी आपका YouTube channel monetize नहीं किया जाएगा, आपकी views ध्यानवन होने चाहिए चार important बाते, first आपके thousand subscriber complete होने चाहिए, second आपके 10 million views complete होने चाहिए, third two step verification enable होने चाहिए वो मैं आपको सिखा दूँगा कैसे करते हैं, fourth आपके channel पर एक भी community guideline strike नहीं होना चाहिए अगर copyright strike है, तो कोई problem नहीं आपका monetize हो जाएगा अगर आपको YouTube की site से shorts fund मिला हुआ है, आपने adsense account बना लिया था, तो अब आपको बनाने की ज़रूत नहीं है अगर आपने आज तक adsense account create ही नहीं किया, तो मैं आपको अदा दूँगा कैसे करते हैं और अगर आपने already adsense account create किया हुआ है, shorts fund आपको मिला हुआ है, बैंक में आ गया है, तो आपको tension लेनी की ज़रूत नहीं है simple सा process अप्लाई करने का, तो चलिए, चलते हैं अगर आपके पास laptop नहीं है, तो आप अपने mobile से भी monetize कर सकते हो, Google Chrome में YouTube studio में जाओ, desktop site पर easily कर सकते हो, तो अब मैं आपको सिखा देता हूँ यह एक channel है, जिसका नाम है cricket boy, यह यहाँ पर shorts upload करते हैं, एक भी long video नहीं है इनके channel पर, तो अगर यहाँ पर check करें, most popular video 13 million है, and यहाँ पर मैंने अच्छे से check कर लिया, इनको short fund भी मिला हुआ है, यहाँ पर देख सकते हो, इन्होंने short fund भी claim किया हुआ है, तो short fund तभी मिलत है, जब content genuine रहते है, तो यह voice over करते हैं, चलो आपको दिखाता हूँ किस तरह किन की videos होते हैं, इस तरीके से videos को use करते हैं, पीछे से voice over रहते है, काफि सार लोग application में text clicker उसको voice में convert करके use करते हैं, तो उनको short fund भी नहीं मिलता, channel monetize भी नहीं होते है, तो monetize करने का simple सा earn पर click करेंगे, then आपके सामने कुछ as interface आएगा, apply to the YouTube partner program, उसके निशे आएगा apply now को option, उससे पहला आपको ये check करना होगा कि आपके channel पर कोई community guideline strike वगरा तो नहीं है, अगर नहीं है तो यहाँ पर tick आया रहेगा, और अगर आपने two step verification enable नहीं किया, यहाँ पर यह green नहीं हो अपनी profile पर click करने, then आपके सामने कुछ as interface आएगा, आपको यहाँ पर manage your google account पर click करने, then आपको यहाँ पर security पर click करने, जब आप security पर click करोगे, and थोड़ा सा नीचे की side scroll करोगे, यहाँ पर लिखा हुआएगा two step verification, तो अभी ये enable है, अगर आपका ये off हो रहा है, तो आपक तो इसका two step verification already complete है, और अगर आप यहाँ पर देखोगे, 1000 subscriber की जरूरत हो रहे है, and यहाँ पर 10 million public shorts views की जरूरत होती है, 54 million views हो रहे है, अब आपको उपर की side जाना है, यहाँ पर आपको apply to the YouTube partner program apply now पर click करने, then आपके सामने कुछ as interface आएगा, यहाँ पर step 1 में इसको accept करने, review based terms लिखा हुआ रहे है, आपको start पर click करने, then आपके सामने कुछ as interface आएगा, आपको बिल्कुल नीचे की side चले जाना है, यहाँ पर आपको I accept पर click करने है, उसके बाद आपको accept terms पर click करने है, तो यहाँ पर थोड़ा सा loading चलने के बाद done लिखा हुआ जाएगा, and यहाँ प बदाता हूँ, इस channel पर already short fund मिला हुआ है, तो जब short fund मिलता है, तो तब हमें adsense account create करना पड़ता है, तो इस पर already short fund मिला हुआ है, इफ आपका short channel है, आपने already adsense account create किया हुआ है, तो आपको कुछ करने की ज़रूत नहीं है, आपका यहाँ पर done automatic लिखा हुआ जाएगा, अब आप में से बहुत साय लोग ऐसे भी होंगे जिनका adsense account बना हुआ नहीं है, तो चलिए मैं आपको बता जेता हूँ कि adsense account create कैसे करते हैं, अब आते है step 2 पर, sign up for google adsense, मैं यहाँ पर जाकर start करके एक मैं नया adsense account create कर लेता हूँ, अब यहाँ पर अगर आपका already एक adsense account है, तो आपको I have an existing account पर क्लिक करना पड़ेगा, अगर नहीं है, आप बिल्कुल नया बना रहे हो, तो आपको यहाँ पर no, I don't have an existing account, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको continue पर क्लिक करने, continue पर क्लिक करने के बाद एक नया interface आजाएगा, आपके सामने वो सारी mail id आजाएगी, जो more out of adsense, आपको यहाँ पर yes कर देना है, कोई भी performance suggestion होगा, वो आपको adsense send करेगा, अब आपको यहाँ पर country सेलेक्ट करनी है, मैं फटाफट इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ, अगर आप किसी और country से हो, तो आपको country सेलेक्ट कर लेनी है, जहां से भी आप हो, थोड़ा सा न उसके बाद आपको create account पर क्लिक कर देने, create account पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ as interface आजाएगा, adsense for youtube, अब यहाँ पर customer information हमें add करनी पड़ेगी, अब इस चीज़ को आपको ध्यान से समझना होगा, address line, address line 2, city, postal code, state, phone number, यह optional है, बट फिर भी आपको यहाँ पर अपन नेम एंटर करने है, तरह आपको address एंटर करने है, तो मैं फटाफट कर देता हूँ, detail enter, complete address, proper तरीके से एंटर करने के बाद आपको submit पर क्लिक कर देना है, submit पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा, आ चुका है, यह हमें automatic youtube पर redirect कर देगा, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या scene रहता है, we are redirecting to youtube, तो मैं redirect पर क्लिक कर देता हूँ, अभी यह हमें वापस से youtube के monetization वाले section पर लेकर चला जाएगा, यहाँ पर कुछ ऐसा interface आएगा, in progress, अभी हमारा कारेकरम progressing में है, अगर मैं यहाँ पर google adsense open करूँगा, मैंने वापस से google adsense में login किया, तो यहाँ पर लिखा हुआ रहा है, कि यह एक दिन लेगा, एक दिन से भी कम में ही हो जाता है, अठारा घंटे में भी हो जाता है, कभी कभी, अभी यहाँ पर review में, मतलब यह progressing में है, जब यह done हो जाएगा, उसके बाद आपका youtube channel चल जाएगा review में, बाद आपको इस channel का adsense एक बार open करके दिखा लेता हूँ, तो मैंने इस वाले channel का adsense login कर लिए, जो already create हो गया था, तो आप यहाँ पर देखो, मैं adsense for youtube पर click करता हूँ, and आप अगर यहाँ पर देखोगे, 114 dollar, यह वो है जो short fund मिला हुआ है, आप जितना भी पैसा youtube से कमाते हो, हर महीने क 21st को release कर दे जाता है, फिर हमारे bank में आ जाता है, 25, यह आपके bank के ओपर depend करता है, महीने के end तक आपके bank में पैसा आ ही जाता है, और मैं आपको बदा दू, youtube से आपको पहला payment तब मिलता है, जब आपके 100 dollar complete हो जाते है, मैं payment पर click करता हूँ, यहाँ पर मैं payment info पर click करता हू तो आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी तक update नहीं हुए यहाँ पर, बट अभी यह हो जाएंगे, अगले महीने इसका payment आ जाएगा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, आपके कम से कम 100 dollar होने चाहिए, फर्स्ट payment लेने के लिए, तो कर आपका अभी भी कोई question है, तो आप इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए, आप लोग अपने जाने के end, बाई बाई